Hello friends, welcome to Dr Rashmi's homeopathy. Friends, अपने प्रोफेशनल लाइफ में जो क्वेश्चन मैंने सबसे ज़्यादा बार फेस किया है वो यही होता है कि कोई पेशेंट मुझसे पूछता है कि क्या ये बीमारी ठीक हो सकती है, या क्या होम्योपैथी में इस बीमारी का इलाज है, या कई बार लोग ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे ये बीमारी पिछले इतने सालों से है, मैंने पाँच साल यहाँ लगाए, मैंने दो साल यहाँ पर ट्रीटमेंट किया, अब आप मुझे बताइए कि क्या होम्योपैथी से ये ठीक हो सकती है, और अगर हो सकती है ठीक तो कितना टाइम लगेगा, और अगर इतने टाइम बाद ये बीमारी ठीक हो जाएगी तो कितना परसेंट तक मेरी बीमारी ठीक हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इन सभी क्वेश्चंस का आंसर आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। सो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। स्पेशली ये वीडियो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है जिन लोगों ने होम्योपैथी अभी तक ट्राई नहीं किया है और वो समझ नहीं पा रहे हैं कि कौन-कौन सी बीमारियों में होम्योपैथी की तरफ ही जाना चाहिए या किन-किन बीमारियों का इलाज सिर्फ और सिर्फ होम्योपैथी में ही है। वैसे तो फ्रेंड्स सारे सिस्टम ऑफ मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन सबके अपने अपने प्रॉस एंड कॉन्स हैं, सब में अपनी अपनी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ हैं, और सारे system of medicine mutually operate करते हैं, म्यूचुअली काम करते हैं। बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिसका एलोपैथी में ट्रीटमेंट नहीं है, वो होम्योपैथी में आते हैं। बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ जिसका होम्योपैथी में ट्रीटमेंट नहीं है, वो हम एलोपैथी में भेजते हैं। बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिसका सबसे बढ़िया ट्रीटमेंट आयुर्वेदा में है। तो तीनों सिस्टम ऑफ मेडिसिन जितने भी हैं और भी जितने सिस्टम ऑफ मेडिसिन हैं सारे म्यूचुअली ऑपरेट करते हैं। लेकिन मैं आज को आपको बताऊंगी कि होम्योपैथी सबसे बेस्ट किन किन चीज़ों में है। तो ऐसा नहीं है कि मैं होम्योपैथी से बिलोंग करती हूँ तो मैं सिर्फ होम्योपैथी की बुराइयाँ ही करने वाली हूँ। मैं आपको बिल्कुल फैक्ट बताने वाली हूँ कि होम्योपैथी के सिस्टम ऑफ मेडिसिन में आप आ रहे हो तो ये बीमारियाँ अगर आपके पास हैं तो आप ये जान लीजिए कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ और सबसे ज़्यादा ध्यान में रखने वाली बात यह है फ्रेंड्स कि जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बोला कि लोग बहुत सारा ट्रीटमेंट लेने के बाद होम्योपैथी में आते हैं फाइनल रिजॉर्ट की तरह। जब उनको कुछ समझ में नहीं आता then they come to homeopathy and they ask कि कितना टाइम लगना है, ठीक हो पाएगा नहीं हो पाएगा, और बहुत जल्दी वो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं अगर उनको बहुत जल्दी रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। तो अगर आपको जल्दी रिजल्ट चाहिए तो थोड़ा स्टार्टिंग में आ जाएं, बीमारी शुरू हुई तब आप आ जाएं। लेकिन अगर आप घूम फिर के आएंगे, बहुत जगह इलाज लेके आएंगे, बीमारी को बढ़ा के आएंगे, तब थोड़ा मुश्किल होगा, तब ज़्यादा टाइम लगेगा और फिर आप बोलते हैं कि होम्योपैथी स्लो काम करती है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात करते हैं कौन-कौन सी बीमारियां हैं जिसमें सबसे अच्छे रिजल्ट्स आपको होम्योपैथी में मिलते हैं। पहली चीज़ है एलर्जी। फ्रेंड्स किसी भी तरह की अगर आपको एलर्जी है, एलर्जी का मतलब होता है हाइपर सेंसिटिविटी। हमारी बॉडी किसी भी नॉर्मल सी चीज़ के लिए अगर हाइपर सेंसिटिव हो जाती है जो किसी दूसरे को असर भी नहीं करता उससे, जैसे कि आपको बाहर कहीं डस्ट उड़ रही है, आपको छींकें आने शुरू हो गई, लेकिन सामने वाला जो साथ वाला उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, तो इसका मतलब है कि आपके जो शरीर है थोड़ा हाइपर सेंसिटिव हो गया है उस एलर्जन के लिए और आपके अंदर जो रिएक्शंस पैदा कर दे रहा है।
तो इसीलिए हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन होता है। हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन के कई फॉर्म्स हो सकते हैं, जैसे कि अर्टिकेरिया या छपाकी, जब हमारे शरीर में रेड चकत्ते पड़ जाते हैं, उस पर बहुत खारिश होने लगती है, हाइव्स जिस कंडीशन को बोलते हैं। इसके अलावा एस्थमा, एस्थमा भी एक एलर्जिक कंडीशन है। इसके अलावा हे फीवर, हे फीवर का मतलब हुआ कि जब आपको जो फसलों की कटाई होती है उस टाइम पे बहुत ज़्यादा स्नीजिंग वगैरह होने लगती है, कफ एंड कोल्ड की कंडीशन भी आ जाती है, वो हे फीवर होती है। डस्ट एलर्जी होती है, या इसके अलावा बहुत सारे लोगों को डाइजेस्टिव सिस्टम में भी बहुत तरह की एलर्जी होती है, उनका डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत सारे तरह के खाने की चीज़ों को डाइजेस्ट नहीं कर पाता है। मिल्क एलर्जी लोगों को होती है, पीनट एलर्जी होती है, सी फूड से एलर्जी हो सकती है, ऑयस्टर्स जैसे होते हैं उनसे एलर्जी हो सकती है, या सिलियक डिजीज़ जिसमें उनको दानों से एलर्जी होती है या कुछ खा नहीं सकते हैं वो, जैसे कि राई है, वीट है, बाजरा है, इन सब चीज़ों को खा नहीं सकते हैं। तो इतनी सा, बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं फ्रेंड्स एलर्जी के। तो बहुत सारे फॉर्म्स को सही तरह से ट्रीट करने के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी मेडिसिन हैं। होम्योपैथी में जैसे अर्टिकेरिया का मैंने एग्जांपल बताया कि ऐसा कोई ट्रीटमेंट नहीं हम देते हैं कि हम अर्टिकेरिया में जो ऊपर से आपको चकत्ते पड़ गए हैं उस पर कोई मरहम लगा लो, कोई ऑइंटमेंट लगा लो, वो दब जाएंगे। तो हम इंटरनल ट्रीटमेंट देते हैं, उसके लिए मेडिसिन देते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं हमसे बोलते हैं कि मैम हमको कोई क्रीम दे दीजिए, हम इसको लगा लेते हैं। लेकिन क्रीम देने से पैलिएशन होती है फ्रेंड्स, जो आपकी ऊपर की जो सतह पे जो प्रॉब्लम दिख रही है वो अंदर चली जाएगी और जो सिम्टम हमको दिख रहा है वो भी गायब हो जाएगा। लेकिन हम होम्योपैथी में इंटरनल ट्रीटमेंट दे करके कॉज ऑफ द डिजीज़ को फाइंड करते हैं कि आपको एलर्जी क्यों हो रही है, एलर्जी होने के कारण को ठीक करते हैं और इसीलिए आपकी एलर्जी पूरी तरह से हमेशा के लिए ख़त्म होती है। अब हम बात करते हैं सेटिस्फैक्शन रेट की, आपको कितनी परसेंट सेटिस्फैक्शन रहती है। तो एलर्जी को पूरी तरह से ख़त्म किया जा सकता है, 98 टू 99% इसके चांसेस रहते हैं कि आपको ये प्रॉब्लम पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। और अगर टाइम की बात करते हैं कि कितना टाइम लगेगा, तो बहुत ज़्यादा टाइम इस पर नहीं लगता है। अगर अर्टिकेरिया वगैरह की प्रॉब्लम है तो आपको 2-3 महीने लगते हैं, अस्थमा की प्रॉब्लम है तो उसको 1 टू 2 ईयर्स में लग सकते हैं। बात करते हैं दूसरी प्रॉब्लम की। फ्रेंड्स, दूसरा प्रॉब्लम है बिहेवियर इश्यूज़। अगर बिहेवियर में आपकी प्रॉब्लम आ रही है, बहुत ही अनकॉमन टर्म है, लेकिन होम्योपैथी में ये बहुत ही इफेक्टिवली इसको ट्रीट किया जा सकता है। तो बिहेवियर प्रॉब्लम का मतलब है कि बहुत पहले तो जो लाइफ थी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे स्ट्रेस फैल रहा है वैसे वैसे बहुत सारी ऐसी बीमारियां आ रही हैं जिसको एक बिहेवियर कैटेगरी में मैं डाल के आपको बताती हूँ। जैसे कि ADHD यानी attention deficit hyper activity disorder है, जिसमें बच्चा जो है बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिव हो जाता है, या ऑटिज़म है जिसमें बच्चा अपने में ही रहना शुरू कर देता है, या बाईपोलर डिसऑर्डर जिसमें किसी का जो बिहेवियर होता है एक्सट्रीम अप से एक्सट्रीम लो हो जाता है, बहुत ही बहुत ही इलेटेड मूड से बहुत ही डिप्रेस्ड मूड में आ जाता है। या इसके अलावा बहुत सारी और प्रॉब्लम्स होती हैं फ्रेंड्स, जैसे कि डिमेंशिया जिसमें धीरे धीरे मेमोरी लॉस होने लग जाता है, या बहुत सारे age related problems, neurological problems जैसे अल्जाइमर्स होता है, शाइजोफ्रीनिया होता है, पार्किंसंस होता है।
इसके अलावा एंगर मैनेजमेंट भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली ट्रीट किया जा सकता है। तो ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, होम्योपैथी बहुत ही इफेक्टिवली ट्रीट कर सकती है। और सबसे ज़्यादा जो मुझे केसेस एक्साइट करते हैं, वैसे तो हर केस मेरे लिए उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता है अगर मुझे इस टाइप के केसेस मिलते हैं। ऑटिज़म वगैरह के केसेस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट से देखती हूँ, तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है इसके लिए। इसके लिए पूरी तरह से केस टेकिंग होती है, पूरी हिस्ट्री लेकर के इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। और ये बहुत ही हद तक, अगर बात करूँ कि ट्रीटमेंट की, अगर पूरी तरह से ट्रीटमेंट नहीं हो सकता है तो ये बहुत हद तक मैनेज किया जा सकता है, क्योंकि जो डीजनरेटिव प्रॉब्लम्स रहती हैं, जैसे पार्किंसंस वगैरह की प्रॉब्लम है, उसमें बहुत हद तक आपके जो सिम्टम्स हैं वो मैनेज किया जा सकते हैं, पूरी तरह से क्योर नहीं होता है क्योंकि वो डीजनरेशन में चली जाती हैं चीज़ें। बात करते हैं सेटिस्फैक्शन रेट की, तो friends satisfaction rate autism, bipolar disorder इसमें बहुत अच्छे हैं, लेकिन जो डीजनरेटिव है उसमें उतने अच्छे नहीं है, फिर भी आपकी जो लाइफ है काफ़ी ज़्यादा मैनेजेबल हो जाती है। अब बात करते हैं कि ट्रीटमेंट की, कितना टाइम आपको लगेगा ट्रीटमेंट में। तो जैसे ऑटिज़म है, बाइपोलर डिसऑर्डर, ये सारी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं सिक्स मंथ से लेकर आपको वन ईयर तक इसका ट्रीटमेंट लेना पड़ सकता है। और जो दूसरी प्रॉब्लम्स हैं, जो डीजनरेटिव प्रॉब्लम्स मैंने बताई, शाइज़ोफ्रेनिया, पार्किंसंस हैं, ये वन ईयर से ज़्यादा इसमें लग सकता है। बात करते हैं थर्ड कैटेगरी की। फ्रेंड्स थर्ड कैटेगरी है स्किन डिसऑर्डर्स। तो स्किन डिसऑर्डर्स जिसके लिए होम्योपैथी सबसे ज़्यादा फेमस है, जिन लोगों ने होम्योपैथिक ट्रीटमेंट कभी लिया भी नहीं होगा उनको भी पता होता है कि होम्योपैथी में स्किन डिसऑर्डर्स का सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है। स्पेशली वो स्किन डिसऑर्डर्स जिसका कहीं और ट्रीटमेंट नहीं है, जैसे कि लाइकन प्लेनस है, स्क्लेरोडर्मा है, या जैसे एक्जिमा है, सोराइसिस है, ये सारी प्रॉब्लम्स के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी मेडिसिन हैं। लाइकन प्लेनस के ऊपर जो मेरा वीडियो था उसको आप सब लोगों ने बहुत पसंद किया और उस मेडिसिन जो मैंने मेडिसिन बताई उससे बहुत लोगों को बेनिफिट मिला है, ये जान के मुझे बहुत हैप्पीनेस फील होती है। और इसके अलावा फ्रेंड जो हमारी और प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि तिल हो जाते हैं, अगर फेस पे बहुत ज़्यादा तिल हो रहे हैं, मस्से हो रहे हैं, कॉन्स हो रहे हैं, या और तरह की डिस्कलरेशन बॉडी में आ रही है, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसके अलावा हेयर की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, स्किन में ही मैं हेयर को भी इंक्लूड करूंगी, तो अगर आपको हेयर की कोई प्रॉब्लम है, हेयर गेन ग्रेइंग की प्रॉब्लम हो रही है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो रही है, चाहे मेल्स में हो चाहे फीमेल्स में हो, या बाल्डनेस की प्रॉब्लम हो रही है मेल्स में स्पेशली, तो उन सब चीज़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो स्किन डिसऑर्डर्स में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन हैं। और इसमें ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं, तो इसमें जो ट्रीटमेंट होता है ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, थ्री टू सिक्स मंथ लगता है आपको जो हेयर फॉल वगैरह की प्रॉब्लम वो ठीक होने में। बाकी सोरियासिस और एक्जिमा का लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट होता है, उसमें वन ईयर से ज़्यादा टाइम लग सकता है। और अगर सेटिस्फैक्शन रेट की बात करें तो इसका सेटिस्फैक्शन रेट एट्टी टू नाइन्टी परसेंट रहता है।
बात करते हैं थर्ड पॉइंट के। थर्ड पॉइंट है एडिक्शन। फ्रेंड्स, एडिक्शन का मतलब होता है नशा। अगर किसी को नशे करने की आदत है और वो चाहते हैं कि उसको छोड़ देना, उसके लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। और जिनको नशे की प्रॉब्लम है और वो नहीं चाहते हैं, उनको भी, उनके लिए भी अच्छा ऑप्शन है। वो कैसे है? तो फ्रेंड्स, नशा चाहे सिगरेट का हो, चाहे तंबाकू खाने का हो, चाहे अल्कोहल लेने का हो या ड्रग्स लेने का हो, इतने तरह के नशों को दूर करने के लिए होम्योपैथी में मेडिसिन्स हैं। तो अगर आप खुद से छोड़ना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर आप नहीं छोड़ना चाहते हैं, आपकी फैमिली चाहती है कि आपकी फैमिली में किसी को ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम है या किसी भी तरह की एडिक्शन की प्रॉब्लम है और वो उसको छुड़ाना चाहती है, तो उसके लिए आपके खाने में मिलाकर, आपके पानी में मिलाकर, दूध में मिलाकर आपको ये मेडिसिन दी जा सकती हैं और आपको पता भी नहीं चलेगा। और आपको धीरे धीरे जिन चीज़ों के लिए आपको एडिक्शन बहुत ज़्यादा हो रखी है वो आपको डिसलाइक में कन्वर्ट हो जाएगी। आपको धीरे धीरे वो आपको पसंद ही नहीं आएगा, या कह सकते हैं कि उससे एलर्जी हो जाएगी, आप उसको बिल्कुल पसंद ही नहीं करोगे। So this type of addictions can be easily treated with homeopathy. और एक और बेनिफिट होता है फ्रेंड्स कि इसमें जो विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं उसको भी मैनेज किया जा सकता है। बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत से लोग एडिक्शंस को छोड़ना चाहते हैं, लेकिन विड्रॉल सिम्टम्स के आगे वो बिल्कुल वीक पड़ जाते हैं। विड्रॉल सिम्टम्स का मतलब हुआ कि नशा को छोड़ने के बाद आपको जो परेशानियां सिम्टम्स आने लगती हैं उनको बोलते हैं विड्रॉल सिम्टम्स। जैसे कि तम्बाकू आपने खाना छोड़ दिया, उसके बाद आपको हेडेक होने लग गया, नाउजिया होने लग गई या पेट खराब होने लग गया। तो विड्रॉल सिम्टम्स को भी डील करने के लिए, साथ के साथ एडिक्शंस को ख़त्म करने के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन हैं। मेरा अल्कोहल एडिक्शन के ऊपर भी एक वीडियो है, वो भी आप लोगों ने बहुत पसंद किया है। उसमें भी मैंने बहुत इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बताई हैं जो आपके अल्कोहल को, एडिक्शन को ख़त्म करती हैं। बाकी स्मोकिंग और ड्रग एडिक्शन की वीडियोस आने वाली हैं। बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। फ्रेंड्स, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा हार्मोनल डिसऑर्डर। अगर आपको किसी भी तरह की हार्मोनल डिसऑर्डर है, चाहे मेल्स में हो चाहे फीमेल्स में हो, पहले फीमेल्स की बात करते हैं। तो हमारी लाइफ में बहुत सारे ऐसे स्टेजेस आते हैं जो हमारे हार्मोन्स जो बॉडी में हमारे फ्लो कर रहे होते हैं, जो वेरियस हमारी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करते हैं, उनकी फ्लक्चुएशन होती है। जैसे मीनार्की होती है या प्रेगनेंसी होती है या मीनोपॉज होती है। थ्री स्टेजेस होती है फीमेल्स की लाइफ में जब आपकी लाइफ में सबसे ज़्यादा हार्मोन्स की फ्लक्चुएशन होती है, और इन तीनों स्टेजेस में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होती है होम्योपैथिक मेडिसिन। सबसे पहले मीनार्की होता है, जब पीरियड्स स्टार्ट होते हैं उस टाइम पे बहुत सारे प्रॉब्लम्स लोगों को होती है। पीरियड्स इरेगुलर होते हैं, कभी होते हैं कभी नहीं होते हैं। अमीनोरिया होता है, कभी कभी मीनोरेजिया यानी एक्सेसिव ब्लड आ रहा है या बहुत ज़्यादा पेनफुल ब्लड आ रहा है जिसको बोलते हैं डिसमेनोरिया। इसके अलावा जो मीनोपॉजल सिम्टम्स होते हैं जिसमें हॉट फ्लशेस आपको होते हैं, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, बहुत ज़्यादा घबराहट होती है, हाथों में शेकिंग होती है, इन सब चीज़ों के लिए भी बहुत इफेक्टिव है।
फ्रेंड्स, मीनोपॉज में हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी यानी एचआरटी भी दी जाती है, जो कि सब लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि एचआरटी के साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, तो एचआरटी को अवॉइड कर सकते हैं आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेकर के, जैसे ग्रेफ ग्रेफाइट है, सीपिया है, ये बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं। और मिनार्की के केसेस में कलकेरिया कार्ब या पल्साटिला भी बहुत अच्छी मेडिसिन हैं। तो ये मेडिसिन से आपको जो प्रॉब्लम है ये भी सॉल्व होती है, साथ के साथ काफ़ी ज़्यादा ईजी टू यूज़ हैं और काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा बात करते हैं बहुत सारी ऐसी कंडीशन जिसमें आप सर्जरी को अवॉइड कर सकते हैं। यस फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे अच्छा टॉपिक है, क्योंकि बहुत सारे लोग सर्जरी के लिए नहीं जाना चाहते हैं, चाहे वो नेज़ल पॉलिप की प्रॉब्लम हो, चाहे ओवेरियन सिस्ट की प्रॉब्लम हो, या छोटे छोटे जो ओवेरियन फाइब्रॉइड्स हो जाते हैं उनको निकालने के लिए होती है, या पाइल्स का ऑपरेशन लोग नहीं कराना चाहते हैं उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, या स्टोन्स हो जाते हैं, चाहे किडनी स्टोन्स हो जाते हों, चाहे वो गॉल ब्लैडर स्टोन्स हो जाते हों। लेकिन फ्रेंड्स, मैं बताना चाहती हूँ कि जो स्टोन्स की साइज़ है उसका ज़रूर ध्यान रखना है आपको कि बहुत बड़े साइज़ हो गए हैं तब आप होम्योपैथिक मेडिसिन के लिए नहीं वेट करें, आप सर्जरी के लिए जाएं, बट इनिशियल स्टेजेस में आप ज़रूर होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं। बहुत ही ईजिली वो फ्लश आउट कर देती हैं जितने भी स्टोन्स हैं, जैसे कि बर्बेरिस वल्गेरिस किडनी स्टोन्स के लिए बहुत अच्छी है, चियोनेंथिस वगैरह जो होती है वो गॉल ब्लैडर स्टोन्स के लिए बहुत अच्छी है। और पाइल्स के लिए इसलिए ज़्यादा इफेक्टिव है क्योंकि पाइल्स का ऑपरेशन करा लिया अगर आपने तो वापस आपको स्कारिंग हो सकती है, तो पाइल्स के लिए भी लोग होम्योपैथी मेडिसिन लेते हैं। तो इन सभी केसेस में आप सर्जरी को अवॉइड कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। Then friends next point next point आता है सेक्सुअल प्रॉब्लम्स। बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसमें सेक्सुअल वीकनेस आ जाती है, इंपोर्टेंस की प्रॉब्लम हो जाती है, गायनेकोमेस्टिया जिसमें हार्मोनल इम्बैलेंस की प्रॉब्लम होती है, या बहुत ज़्यादा आपको लो काउंट हो रहा है, आपको लो टेस्टोस्टेरोन लेवल्स हो रहे हैं, लो लिबिडो हो रहा है, या bad effects of using sexual power, इतनी सारी प्रॉब्लम्स के लिए आप होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं। Homeopathic medicine come from the natural source, so they are very much effective, क्योंकि वो आपको किसी तरह के साइड इफेक्ट नहीं देती हैं, किसी तरह का आपको एडिक्शन नहीं होता है, and again they are very much cost effective and easy to use. तो आप होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा बात करते हैं मिसलिनियस प्रॉब्लम्स। कई ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसका दूसरे सिस्टम ऑफ मेडिसिन में लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट रहता है, बहुत ही हार्ड ट्रीटमेंट रहता है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मेडिसिन चलती हैं और maybe there is so much of side effects. जैसे कि माइग्रेन है। माइग्रेन में जो ट्रीटमेंट होता है काफ़ी ज़्यादा लंबा चलता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग मेडिसिन दी जाती हैं, कई बार इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, वेट गेन होता है, चक्कर आने लगते हैं, पेट खराब हो जाता है। और माइग्रेन को पूरी तरह से ट्रीटमेंट भी नहीं होता है, सिर्फ पैलिएशन होती है, सिर्फ आपको पेन किलर्स के थ्रू आराम मिलता है, लेकिन माइग्रेन का पूरी तरह से ट्रीटमेंट होम्योपैथी में है। फ्रेंड्स, इसके अलावा एपिलेप्सी में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन हैं। एपिलेप्सी में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डोजेज चलती हैं, कई बार उसके साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, लेकिन साइड इफेक्ट्स से आप बचना चाहते हैं, नेचुरल सोर्स से आई हुई मेडिसिन को यूज़ करना चाहते हैं तो आप होम्योपैथी में आ सकते हैं। इसके अलावा एक टॉपिक जिसके बिना ये पूरा वीडियो कंप्लीट नहीं हो सकता है वो है विटिलिगो या ल्यूकोडर्मा।
इस वीडियो को भी आप सब लोगों ने बहुत पसंद किया है, क्योंकि ये जो वीडियो मैंने बनाई है इस वीडियो में वो सारी मेडिसिन मैंने एक्सप्लेन किया है जिसके लिए आप होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स ध्यान रखें कि आप विटिलिगो का ट्रीटमेंट खुद से नहीं करें, और अगर विटिलिगो होता है, चाहे आपकी फैमिली में किसी को होता है या आप किसी के जान पहचान में होता है, तो ज़रूर आप उनको इन्फॉर्म करें कि सबसे पहला ट्रीटमेंट वो सिर्फ होम्योपैथी में आए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट लेने के बाद अगर आप होम्योपैथी में आओगे और स्पेशली वो जो स्किन का पैच है जो वाइट कलर का है वो अगर वो पिंक कलर में चेंज हो जाएगा तो होम्योपैथी में भी उसका ऑप्शन कम हो जाएगा, होम्योपैथी भी उसको पूरी तरह से ठीक नहीं कर पाएगी। तो किसी को भी अगर विटिलिगो की प्रॉब्लम है और वो पैच अभी वाइट है तो ज़रूर आप उनको होम्योपैथी में भेजें, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव इसकी मेडिसिन हैं। तो अगर हम बात करते हैं ट्रीटमेंट की, तो ट्रीटमेंट इसका चलता है अराउंड वन टू टू ईयर और इसका जो सेटिस्फैक्शन रेट है अराउंड 90 टू 95% रहता है। इसके अलावा फ्रेंड्स सर्वाइकल की प्रॉब्लम्स है या शायटिका की प्रॉब्लम है, उसमें भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट मैंने कंडीशंस बताई हैं जिसमें homeopathic medicine are very much effective, और अगर आपको इनमें से कोई प्रॉब्लम्स आती है तो सबसे पहले आपको होम्योपैथी में आना है। बहुत सारी ऐसी डिजीजेज जिसको मैंने मेंशन नहीं किया है क्योंकि हर चीज़ को मेंशन करना is not possible in the same video. तो फ्रेंड्स ये सारी इन्फॉर्मेशन थी कि होम्योपैथी किन किन बीमारियों में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। तो अगर इनमें से आपको कोई बीमारियां हैं या इन फ्यूचर अगर आपको कोई ऐसी बीमारी होती है तो होम्योपैथी में आप आएँ। तो फ्रेंड्स ये सारी इन्फॉर्मेशन थी होम्योपैथी किन किन बीमारियों में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है, किन किन बीमारियों में होम्योपैथी का सक्सेस रेट सबसे ज़्यादा है, कितना टाइम लगता है, कितना परसेंट सक्सेसफुल रेट रहता है। फ्रेंड्स अगर कोई डाउट्स रहते हो, आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हो या आप मुझे कोई सजेशन देना चाहते हो तो please write down in the comment box, मैं हर एक क्वेरी का रिप्लाई करती हूँ। किसी भी डिजीज़ से रिलेटेड आपके मन में कोई डाउट रहता है, आप पर्सनली मुझसे बात करके कोई क्वेरी करना चाहते हैं तो आप मुझे CallMe4 App पे बात कर सकते हैं। और अपना पूरा केस देकर पूरा केस एनालिसिस करके अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन सबके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने नहीं किया हो। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।